अब डाउटनट ऐप पे मिलेगा आपको क्लास सिक्स से लेकर आईआईटी जेईई तक के मैथ के साथ साथ क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ के फिजिक्स और केमिस्ट्री के सभी सवालों के जवाब। बस डाउटनट ऐप से किसी भी क्वेश्चन की फ़ोटो खींचे और तुरंत पाइए वीडियो सोल्यूशन। इसलिए आज ही डाउनलोड कीजिए डाउटनट ऐप, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा।
देखिए साहब, इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे UP polytechnic 2nd Semester students के लिए Applied Mathematics सेकंड में उनके कंप्लीट syllabus के बारे में आज हम आपसे बात करेंगे और साथ ही साथ ये भी बताएंगे कि 2nd Semester में जो भी स्टूडेंट गए हैं उनको Applied Mathematics सेकंड में कितने चैप्टर पढ़ने हैं और कौन-कौन से चैप्टर पढ़ने हैं, इसकी कंप्लीट डिटेल्स हम आपको बताने वाले हैं। इससे पहले हम इस वीडियो को शुरू करें, आप देख रहे हैं हमारा चैनल Pandey ji Technical, मैं हूं आपका दोस्त रोशन पांडे। आइए अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं। ये दोस्त हमारी वेबसाइट है जिसका नाम है Pandey ji Technical dot in. Google पे अगर आप टाइप करते हैं Pandey ji Technical dot in तो इसी तरीके से हमारी वेबसाइट आपको खुल के नज़र आएगी। ठीक है, तो जैसा कि मैं आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, सारी चीज़ें आप हमारी वेबसाइट पे जाकर पढ़ सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर टाइटल देख रहे हैं, UP polytechnic 2nd Semester Applied Mathematics complete syllabus, यानी कि फुल syllabus. ठीक है, जैसे ही आप नीचे आएंगे यहाँ पे Applied Mathematics syllabus यहाँ पे आपको नज़र आएगा। यहाँ पे सबसे पहली यूनिट आपको पढ़नी है इंटीग्रल कैलकुलस फर्स्ट। ठीक है, इसमें क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है मैं आपको बताता हूँ। देखिए, इंटीग्रेशन बाय सब्स्टिट्यूशन यानी कि प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन, फिर इंटीग्रेशन बाय रेशनल फंक्शन यानी कि परिमेय फलनों का समाकलन, फिर उसके बाद से नेक्स्ट आपको पढ़ना है इंटीग्रेशन बाय पार्शियल फंक्शन यानी कि आंशिक भिन्नों द्वारा समाकलन, फिर इंटीग्रेशन बाय पार्ट्स यानी कि खंडशः समाकलन, फिर उसके बाद से इंटीग्रेशन ऑफ स्पेशल फंक्शन यानी कि विशेष फलनों का समाकलन। ये आपको यूनिट वन में पढ़ना है। ठीक है, इंटीग्रल कैलकुलस फर्स्ट में पढ़ना है। अब दूसरा है आपका इंटीग्रल कैलकुलस सेकंड, तो इसमें आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है मैं आपको सभी चीज़ें बता दे रहा हूँ। ये सारी चीज़ें syllabus के आपके अकॉर्डिंग हैं, तो आप सभी चीज़ देख लीजिएगा ज़रूर। सबसे पहले आपको इंटीग्रल कैलकुलस सेकंड में पढ़ना है डेफिनेट इंटीग्रल यानी कि निश्चित समाकलन, उसके बाद से एरिया बाय इंटीग्रेशन यानी कि समाकलन द्वारा क्षेत्रफल, फिर length of curve, volume and surfaces of solid, mean values, numerical integration यानी कि हिंदी में बात करें तो वक्रों की लंबाई, ठोसों के आयतन तथा पृष्ठ माध्यमान और संख्यात्मक समाकलन। ठीक है, इसके अलावा आपको पढ़ना है Simpson one third and Simpson third eighth rule, उसके बाद से आपको ट्रेपेजोइडल रूल पढ़ना है, numerical solution of algebraic equation, फिर आपको बाइसेक्शन मेथड पढ़ना है, रेगुलर फाल्सी पढ़ना है मेथड, फिर न्यूटन रैप्सन मेथड पढ़ना है। ठीक है, इसका विदाउट प्रूफ आपको इसको सवाल केवल इसके ऊपर जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व करना है, इसका प्रूफ नहीं है syllabus में, ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे। तीसरा यूनिट आपका पढ़ना है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री सेकंड डायमेंशन यानी कि टू डायमेंशन का, ठीक है, जिसके अंतर्गत सिर्फ और सिर्फ आपको केवल सर्कल पढ़ना है। सर्कल में क्या-क्या पढ़ना है, equation of circle in standard form, centre radius form, फिर diameter form, two intercept form, यानी कि वृत्त का व्यापक समीकरण। उसके साथ ही आपको पढ़ना है केंद्र त्रिज्या रूप, व्यास रूप और दो प्रतिच्छेदी रूप, ठीक है। तो ये चीज़ आपको सर्कल में पढ़ना है। सारी चीज़ें आपको हमारी चैनल पे पढ़ाई जाएंगी, सो आप हमारे चैनल पे ज़रूर विजिट करते रहिए और इस चैनल को हो सके तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकॉन भी प्रेस कर दीजिए, क्योंकि आप सभी के लिए अब रेगुलर 2nd Semester से रिलेटेड क्लासेस चलेंगी, ठीक है। चौथा आपका यूनिट है कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री थर्ड डायमेंशन यानी कि थ्री डायमेंशन, ठीक है। इसके अंतर्गत भी आपको चीज़ें पढ़नी है, straight line and planes in surfaces, ठीक है, फिर distance between two points in surface, direction cosine, direction ratio, फिर finding equation of straight line without proof, ठीक है। केवल इससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, यानी कि अंतरिक्ष में सरल रेखा तथा तल, फिर अंतरिक्ष में दो बिंदुओं के बीच की दूरी, दिक् कोज्या, दिक् अनुपात, सरल रेखा का समीकरण ज्ञात करना। तो ये था आपका कंप्लीट syllabus. अब एक नज़र डाल लेते हैं कि 2nd Semester के लिए सभी चैप्टर्स की लिस्ट कौन-कौन सी है, कौन-कौन से चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं, ठीक है। सबसे पहला आपको पढ़ना है समाकलन, प्रतिस्थापन द्वारा समाकलन, दूसरा चैप्टर है आपका। फिर उसके बाद से आपका परिमेय फलनों द्वारा समाकलन, आंशिक भिन्नों द्वारा समाकलन, खंडशः समाकलन, निश्चित समाकलन, समाकलन द्वारा क्षेत्रफल, वक्रों की लंबाई, ठोसों के आयतन तथा पृष्ठ, माध्यमान, संख्यात्मक समाकलन, वृत्त और त्रिविमीय निर्देशांक ज्यामिति, ठीक है। तो I think आपको इतनी चीज़ें आपको पढ़नी है। अगर आपको और भी चीज़ लगता है, अगर आपकी किताब में और भी चीज़ दिया है इसके अलावा चैप्टर्स के रूप में, तो एक बार कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा ताकि उस कमेंट को देख के और भी स्टूडेंट ये जान पाएँ, ठीक है। लेकिन जहाँ तक मैंने देखा आपको केवल इतना ही चैप्टर्स पढ़ने हैं, यानी कि तेरह चैप्टर पढ़ने हैं। और कंप्लीट syllabus के अगर बारे में बात करें तो ये आपका पूरा कंप्लीट syllabus है जो कि मैंने आपको बताया, ठीक है। इससे बाहर से कुछ भी नहीं आएगा, ठीक है। तो ये इतना syllabus आपके ऑफिशियल तरीके से जारी किया गया है। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो हमें कमेंट में ज़रूर बताइए, और सभी अगर सब्जेक्ट का और सभी अगर चीज़ों का syllabus जानना चाहते हैं, साथ ही साथ प्रिपरेशन करना चाहते हैं, तो आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। और हाँ, एक चीज़ आप ज़रूर बताइए कि आपको जो है वो केवल मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की प्रिपरेशन कराई जाए या फिर और भी अच्छे तरीके से प्रिपरेशन कराई जाए, आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा, ठीक है। इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कर दीजिए ताकि उन सभी को पता लग पाए कि हमारे चैनल पर अब क्लासेस 2nd Semester से रिलेटेड स्टार्ट हो चुकी हैं। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।